स्वागत है आप सब का एलोव में इस दुनिया में ऐसे ऐसे वंडर से ना जो लेटरली आपका दिमाग एक्स्प्लोड कर देंगे और यह सारे वंडर्स किसी इंसान या फिर कोई मैन मिड़के चलते नहीं बलकि नैच्रियल तरीके से बने हैं और यह अमेजिंग वंडर्स भ इन बोली विया रिफ्लेक्टिव साल फ्लैट कहो या फिर सलार दे युनिनी कुछ भी चलता है और यह जगह बोली विया इस देश में है और अगर आप इसको पहली बार देखोगे ना तो डेफिनेटली कहोगे और भाई में कहा पर आ गया यह जगह धरती पर से ही नहीं ऐ करीब 30-40,000 साल पहले यहां पर एक लेक था जिसका नाम था लेक मिंचिन जो आप डेफिनेटली नहीं रहा है और इस जगह पर दस बिलियन टेंस का साल्ट यानि करीब इतने अकड़े का साल्ट का फ्लैट बन चुका है जो यह सर्फेस है ना साल्ट का सर्फेस वह 10 किलोमे इस जगह के दुन्य का सबसे बड़ा शीशा भी कहना तो भी चलेगा और जिंदगे में एक बार इसी जगह पर तो जाना ही चाहिए नंबर फाइव पिंक लेक इन आस्ट्रलिया जब आप किसी तालाब के बारे में सोझते हो तो सबसे पहले कौन से कलर का तालाब आपको य क्यों है इसका एक्जैक्ट रिजन सैंटेस को पता नहीं है सैंटेस कहते हैं कि डुनालिया सेलीना इस और फिर अलगी के चलते इस तालाब का पानी का कलर पिंक होता है और यह माइक्र अलगी एक ऐसा पिगमेंट कॉमपोंड प्रोडूस करता है जैसे कि गाजर का औरेंज कलर में बदलना या फिर पत्ता गोभी का परपल कलर में बदलना विचिसे सेंट अब डैट स्टप बिलकुल ऐसा ही काम करती है अलगी तो यह पिंक कलर का तालाब आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना नंबर फोर स्पैडर वेब ट्रिजन पाकिस्तान कभी आपने ऐसा प इन पेड़ों की इर्द गिल्द ऐसी बेवे ने इसी जाल बनाया इसा पूरा स्पैडर वेब बनाके पेड़ को पूरी जगह से कवर किया मतलब देखो कि अपने आपको कैसे बदल लेती है बतलब जैसे बार आया उन स्पैडर ने पेड़ों पर जाके अपना घर बनाया प अपने आप में बदलाव करती है और इन पेड़ों की बज़ी से बहां पर मच्चर भी कम होते है क्योंकि जब मच्चर इदर उदर घूमते है तो वे इन मकडियों की जाल में फच जाते है और फिर खलास मतलब मकडिया उनको खाती है काफी अच्चा पेड़े है न अगर को बाहतर में ट्रांसाल्टा नाम के कंपनी ने इस लेक को बनाया था यह लेक इसलिए फेमस से कि इस तालाव के पुष्टभा के नीचे मिध्यन ग्यास के बुलबुले ट्रैप हुए है यानि फस गए है और वह नजार आ ऐसा दिखता है कि मानुक इसने पेंटिंग बनाई ह यह फेनामनाम इसलिए पॉसिबल हो पाया है कि जब वह तालाव फ्रीज हो रहा था तब नीचे की बनासपतिया डिकड़ कैय हो रही थी और उसमें से मिध्यन ग्यास रिलीज हो रहा था और वह बुलबुले जब ऊबर आ रहे थे तब तालाव भी फ्रीज हो रहा था और ये दोनों क्रियाए एक साथ होने की वज़े से यह एक अनों का दुरिश्य पॉसेबल हो पाया है और उस वक्त पानी पे एकदम साप था ब्लू कलर का तो सब कुछ क्लेर कैप्चिर हो आए इस लेक में और इसलिए 53 किलो मेटर्स में फैलाए तालाब फोटोग्रापर्स के ल नहीं थे मतलब इतने बड़े थे क्रिस्टल उसमें से कुछ क्रिस्टल पच्पन टन इतने बड़े थे और वह क्रिस्टल फीचले 5.000.000 सालों से ग्रोब होते रहे है उस गुपा के अंदर की एश इसड़ीक है और वहां पर नाट्र लाइट यानि सनलाइट नहीं होते है अभी इतना 300 मिटर जमिन के नीचे अंदर जायेंगे तो वहाँ पर light कैसे अविलेबल हो सकती है और जब कोई tourist इस गुपा के अंदर जाता है तो उसको एक special cooling suit दिया जाता है क्योंकि वहाँ का temperature बहुत जादा होता है और वह इंसान सिर्फ 45 मिनिट ये अंदर रह सकता है और सिर्फ photo देखने पर ही जगा इतने अच्छी लगती है तो realistic में हो जगा कितने अच्छी होगी I think this is one of the best place on the entire planet earth where the mineral reveals it's up in such a beauty No.1 Shimmering Shirts of Maldives क्या आपको पता है कि कैसा beach है जो रात को चमकता है हाँ बिल्कुल ऐसे चमकता है वह beach रात के अंदरे में beach के पानी में नीले color के light glow होती है वह पानी ऐसा इसलिए चमकता है कि उस पानी में phytoplankton नाम के organism होते है और जब oxygen से पानी का संपरक होता है तो वह ऐसा glow करता है phytoplankton के अंदर blue luminance होता है मतलब वह ऐसा glow करता है और वह नीला color घातक होता है इतना ज़्यादा घातक नहीं होता लेकिन घातक होता है मचलियों के लिए और वह blue color उनका defense mode होता है कि मानों पूचो ही मत और इस आइलेंड पर पास तो क्या आसपास लोग रहते हैं और विजिटर्स के लिए यह जगा काफी फेमस है और इन सारी जगहों में से मालदिव्स की लाइट वाला बीज यह जगा मुझे काफी फसंद आई और इन सारी जगहों में से आपको कुंसी जगह बहुत अच्छी लगी नीचे कमेंट करके बताना वीडियो चल लगों तो इसे लाइक करना मद भूलना चैनल पर पहली बार रहा है तो चैनल सब्सक्राइब करना और साथ ही उस बेल को भी टच करना ताकि नहीं वीडियो अपलोड होती है आपको तुरंत मिल जाए तील देन बाई